जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। 10 अप्रैल, महाशुभ योग, रवि पुष्य योग। नवमी वाले दिन इस बार रवि पुष्य योग बन रहा है, जो महाशुभ योग माना जाता है। इस दिन भगवान सूर्यदेव की, माता दुर्गा की, भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। महानवमी वाले दिन भगवान रामचंद्र जी की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति सच्चे मन से इनकी आराधना करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। रवि पुष्य योग, अगर रविवार के दिन पुष्य योग पड़ता है तो बहुत बड़ा योग माना जाता है। इस दिन सूर्य देव को अर्घ देते समय हम जो भी मनोकामना बोलते हैं, वह प्रत्येक मनोकामना पूरी होती है। हमारी हर इच्छा पूरी होती है। इस दिन सुबह सूर्यदेव को जल देते समय ओम सूर्याय नमः, भास्कर नमः, आदित्य नमः आदि मंत्रों का जाप करें। साथ ही एक दीपक जला करके सूर्यदेव की तरफ़ रख दें, सूर्यदेव के नाम का। इस दिन आप मंदिर में जाकर के पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलावें, लेकिन पीपल को स्पर्श नहीं करना है। आपको दीपक जला करके परिक्रमा करके आ जाना है, जिसका विशेष महत्व है। इस दिन कंच के बैठाए जाते हैं, उनका आशीर्वाद लिया जाता है। इस दिन कई राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। सूर्यदेव और बुध, इन दोनों का शुभ योग बन रहा है, जो कई राशियों की किस्मत बदलेगा। इस दिन अगर पूरी श्रद्धा भाव से माता दुर्गा के सामने आप दीपक भी जलाएँगे, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। रवि पुष्य योग वाले दिन गौ माता की पूजा का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति इस दिन गौ माता को गुड़ खिला करके आते हैं, मीठा खिला करके आते हैं, रोटी और गुड़ खिलाते हैं या पूड़ी गुड़ खिलाते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन माता दुर्गा के सामने कमल पुष्प चढ़ाने का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति माता दुर्गा के सामने कमल पुष्प अर्पण करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। प्रत्येक इच्छा जो है जल्दी से जल्दी पूरी हो जाती है। इस दिन माता को नारियल का प्रसाद अर्पण करना चाहिए और नारियल का प्रसाद अर्पण करने के बाद में उस प्रसाद को बांटना भी चाहिए। इससे सिद्धदात्री माता सभी मनोकामनाएँ पूरी करती हैं। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ और मीन राशि, ये राशि इस दिन बेहद ही भाग्यशाली लकी रहने वाली हैं। इनका योग बहुत ही अच्छा है। ज्यादातर राशियाँ इस दिन विशेष लकी रहने वाली हैं। माता दुर्गा की कृपा से आप सभी की मनोकामना पूरी होगी। आप उपाय जरूर करें और बहुत बड़ा योग है इस दिन। सूर्यदेव की आराधना जरूर करें, माता दुर्गा की पूजा करें, भगवान शिव का अभिषेक करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।